ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज हर पल, हर शन, हर सच बिलाई नगर विधायक देविन यादव के बिलाई निवास में सोमवार को E.D. की रेट के बाद मंगलवार को बिलाई विधायक देविन यादव ने इंडियन न्यूज से खास बाचित की और E.D. की कारवाही को लेकर अपना पक्ष रखा आए देखते हैं देविन यादव थाउग और दी है या grass रेंगेठन एजमा और संपाइब करना और हमारे कांग्रेस पार्टी को कैसे रोके इसकुंअ के वो काम कर रहे हैं और क्या जिस प्रकाल लगा था पुरे शत्तिस गड़ में कई जो कॉंग्रेस के दिग्गर जो के यहां चापए पड़े हैं और जानकर यह भी आई कि उनके हां से कुछ दस्ता बेज मिले खनीच को लेकर तो क्या आप कि आप कि आप से ऐसा कोई दस्ता बे कुछ बंची नी जरुए भारती जन्ता पाटी को करने की जरूबत है जो कर रहित comment जंता उनको बुरा हर्श करें सावी कूह जी ओंडेशा की ढाति है और कृज सभी से क्लिग हूँ क्योंकि काम ही नहीं था उनका पॉलिसी यह रहता है प्रेशर क्रिएट करना वो सारी चीजों को देखेंगे जांच करेंगे और इसके बाद आप से सवाल करेंगे बाद अशी है कि देखो आप कहीं पर इन्वाल होगे किसी चीज में रहोगे तो आपको कन्फीजन होगी दिक कि अभी पंजाब और जंबु कस्मीर तक आप रहुल गांदी जी के साथ चले क्या यह वजा मान सकते कि आप अचानक रास्ती नेता के रूप में जाने जाने लगे क्लेश के अर यह काम करता हूँ मुझे जहां जहां मौब करने की कोशिश कर रहे हैं ये गलत तरीका है और इससे उनको कोई पाइदा नहीं मिलेगा जनता उनको बहुत बड़ा जवाब देगी और देखिए भारती जनता पार्टी देखो विनाश काले विप्रित बुद्धी बोलता है ना कि आदमी जब अंकार में इतना डूब जाता है कि संसार का हर विशे को चाता है कि प्रेस कांफरेंस करें यहां पर भुपेश बगहर लें भी प्रेस कांफरेंस करेंगे क्या मानते हैं कि अब उसको लेकर हम प्रचारित हो रहे हैं और लोग चातिस गड़ के बहुत प्यारे हैं चातिस गड़ के लोग मुझे लगता है भारत में एक्जैम्ट एक छोटा सवाल की कले रेड हुई है कि रहूल गांधी जी या मुख्यमंत्री बुपेश बगल जी का आपका फोन पर चर्चा हुआ क्या उनकी समझा इस्ति मेरी किसी से कोई चर्चा नहीं हो पाई क्योंकि वह साड़े साथ बज़या है इसके फोन तो ही लेकर चले गए तो हैसी कोई बात किसी से नहीं हुई लेकिन मेरा मेरे लीडर से मैं बात करने की कोशिश करूँगा अभी तो मैं आप लोगों इस बात कर रहा हूं इसके अपने पार्टी में और सब ज़गे पर बात करूँगा यह थे देवें दियादव जी जो भिलाई नगर के विधायक है इन्होंने इडी को लेकर कई सारी बाते कहिए और यह दम निश्चिंथ है और यह सुतंत रहे कि इनके हां से अभी तक कुछ नहीं मिला और इडी को जो जानकारी मिली थी पूरी तरह गलत थी मेरे सही होगी रवी शोनकर के साथ 37 बहुत भिलाई